हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है sikkusports में। तो आज हम देखेंगे Jharkhand postal circle sports quota recruitment का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का लेटर जो है मैं आपको लाइव बताऊंगा। यहाँ पर आप जैसे सामने देख सकते हो लेटर के ऊपर नाम है department of post India, office of the chief post master general Jharkhand circle circle Ranchi. ठीक है, अब ये जो हाइड किया है मैंने, यहाँ पर डिटेल रहती है स्टूडेंट की, जो भी स्पोर्ट्स पर्सन है, कैंडिडेट है, उनका यहाँ पर मैं नाम लिखा होता है टू। तो ये लेटर जो है संदीप कुमार का है। संदीप कुमार जो है टेनिस बॉल क्रिकेट से है, इंटरनेशनल खेले हैं और उनका वहाँ पर मेडल रह चुका है। तो यहाँ पर जो ये लेटर जो है ग्यारह तारीख को इशू हुआ था और इसमें ये लेटर बाय मेल और बाई पोस्ट सेंड किया गया है। जिनका मेल आईडी फॉर्म फिल करते समय सही था तो उनको मेल पर सेंड किया गया है और जिनका मेल आईडी नहीं था उनको बाई पोस्ट स्पीड पोस्ट से घर के एड्रेस पे सेंड किया गया है। ठीक है, तो इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो हो गया है। मैंने इस वीडियो को बनाना इसलिए सोचा क्योंकि बहुत सारे लोग के कंफ्यूज रहते हैं कि यार recruitment का लिस्ट लग गया, अभी आगे कुछ प्रोसेस हुआ है या नहीं हुआ, इनका क्या हुआ, recruitment कैंसिल तो नहीं हुआ आधे में, ऐसे बहुत सारे डाउट रहते, कॉल आते ना, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो इसके ऊपर भी एक वीडियो बना देते हैं। तो यहाँ पर देखो लास्ट डेट जो था आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना 26 मार्च। ठीक है, अब 26 मार्च तक जो लिस्ट फाइनल लिस्ट में नाम आया 19 लोगों का, उनमें से अगर कोई जा कर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराता है तो 26 के बाद आप कोई चीज़ का क्लेम नहीं कर सकते कि मुझे लेटर लेट पहुंचा या मैं लेट आया सर, ट्रेन लेट था, ऐसा वैसा, मेरा मंडे के दिन जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओ, ऐसा नहीं कर सकते। आपका जो है recruitment में से नाम कट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो जितने लोग पहले गए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लिए, बहुत अच्छी बात है। और जिन लोगों ने नहीं कराया या जो लोग अपने सर्कल का वेट कर रहे हैं कि मैं मेरे स्टेट में सर्कल का रिज़ल्ट आएगा तो वहाँ पे ज्वाइन हो जाऊँगा, तो उनके लिए एक मेरा एक छोटी सी राय है, एक छोटा भाई या बड़ा भाई समझ के एक मेरे तरफ से एक मैं राय देता हूँ आपको। देखो, अगर आपका सब जगह postal circle में नाम आ रहा है तो जहाँ से भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का लेटर आता है तो आप पहले जा कर के वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ या वेरिफिकेशन करा लो आपका। क्योंकि क्या होता है, देखो जितने भी postal circles है, जैसा गुजरात है, गुजरात इसके पहले भी आया था, फिर recruitment कैंसिल हुई, फिर कैंसिल हुई, फिर आया है ना। अब हरियाणा का भी ऐसे ही हुआ, दो बार आया फिर कैंसिल हुआ, अभी आया है, अभी रिजल्ट के लिए वेट कर रहे हैं, तो कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आपका जहाँ पे भी फाइनल लिस्ट में नाम आता है आप पहले वो सर्कल में जाके ज्वाइन हो जाओ। ऐसा मत सोचो कि MTS पे लिया है, Postman है, MAIL GUARD है, लेवल कम है, सैलरी कम रहेगा, कुछ नहीं। भाई देखो, अगर आप सब जगह पे आपका नाम आ रहा है और आप जा नहीं रहे हो और आपका स्टेट का लिस्ट का वेट कर रहे हो, अगर आपके स्टेट की लिस्ट के समय पे अगर उस भर्ती में स्टे आ गया या किसी ने कोर्ट पे केस कर दिया या कोई लड़के ने आरटीआई लगा दी, क्योंकि बहुत सारे हर सर्कल में इसी तरह हो रहा है, प्रॉब्लम्स आ रही है कुछ ना कुछ। तो आप जो है जहाँ पे भी आपको मौका मिलता है पहले ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि आप ट्रांसफ़र ले सकते हो आपके स्टेट में दस साल के बाद, पाँच साल के बाद, मगर आपको एक बार ये मौका हाथ से चला गया तो आपकी एज भी चली जाएंगी, फिर बाद में दोबारा नेशनल खेलो, इंटरनेशनल खेलो, फिर पता नहीं इन फ्यूचर में वैकेंसी आएगा नहीं आएगा, है ना। तो जो मौका मिलता है उसे खोना मत, जैसे भी हो, जहाँ पे भी हो, कोई भी सर्कल में जाके ज्वाइन हो जाओ, जहाँ पे आपसे जहाँ जहाँ से आपको पहले लेटर आता है वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाना, ठीक है। जैसा आप एक बार आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय बन जाओगे तो आपको बहुत सारे मौके मिलेंगे, क्योंकि जितने भी रिक्रूटमेंट्स आएंगे ना उसके ऊपर मैं हर बार बताता हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो चालीस साल तक अप्लाई कर सकता है, वो भी जनरल कैटेगरी का। अगर आप एस सी एस टी से हो तो टेन और दस साल की छूट, मतलब फोर्टी फाइव पचास साल तक आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। तो आप पहले सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय बन जाओ, फिर आगे आपका जो भी ड्रीम है आप वो कंप्लीट करो, है ना। तो अगर आप इसी में ही आप एक ही रिक्रूटमेंट में मैं सोचूंगा कि मेरे स्टेट में लगूंगा, मेरे स्टेट का ही जा कर के मैं ज्वाइनिंग लूँगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। उसका वेट मत करो, जहाँ से भी आपका आपका नाम आता है पहले जा कर के ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। जो लोग जा जा कर के ज्वाइन नहीं हो रहे उनको ये मेरा संदेश है कि आप इस बात को थोड़ा समझिए। अगर नहीं समझना चाहते हो तो कोई बात नहीं, आपकी लाइफ है, आप कैसे भी जी सकते हो और कैसे भी रह सकते हो। पर ये एक एज अ स्पोर्ट्स पर्सन, मैं भी स्पोर्ट्स पर्सन हूँ, मैं जो दौर से गुजरा हूँ, मैं ये नहीं चाहता हूँ कि वो भी गलतियाँ आप करो और आप भी एक लोगों के लिए एग्जाम्पल बने रहे कि इतना खेला है और आज फिर से फाइल लेकर के घूम रहा है इधर उधर। तो ऐसा ना हो, उन उदाहरणों में आपका नाम ना है, इसलिए मैं आपको ये सलाह दे रहा हूँ, ठीक है। तो वो तो आपकी मर्ज़ी है, आपकी लाइफ है, तो आप जैसा चाहे वैसा कर सकते हो। और जितने मेरे भाई जो चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है। और वीडियो को लाइक के साथ और वीडियो को शेयर भी करें ताकि अपने जितने भी दोस्त भाई हैं उनको पता चले कि जो भी वीडियोस है स्पोर्ट्स कोटा की अपने चैनल पे समय समय पे मिलते रहती है। अब देखो यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप है अपना, इस ग्रुप को ज्वाइन करना ताकि आपको जो भी आने वाली रिक्रूटमेंट्स रहेंगी वो टाइम पे टाइम मिलते रहेंगी। स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट के नाम से ग्रुप है अपना टेलीग्राम का, तो इसको ज्वाइन करना। यहाँ पर मैं आपको सारे लिंक्स शेयर करता हूँ, वेबसाइट पे जाकर आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। जैसा अभी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ डाला है तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में नॉर्मल वैकेंसीज का सारा डिटेल होता है। तो सभी दोस्तों से विनती है कि टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करो। मिलूँगा आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.